पुलीस ने दावा किया है कि वीडियो को सग्यान में लेकर महमारी एक्ट और बिना अनुमती हाईवे पर रेस कराने का मामला दर्श किया है साथ पुलीस ने आप यहाँ पता लगाने में जूटी है कि वह आखिर कौन लोग है जो बिना किसी अनुमती पर हाईवे पर घोड़ा गाड़ी की रेस करा रहे थे दरसल दो घोड़ा गाड़ी के बीच हाईवे पर दोड़ कराने का एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हुआ वीडियो सिकंदराबाद NH91 का बताय गया तीस सेकंड के वीडियो में जहां दो घोड़ा गाड़ी आपस में दोड़ करती नजर आ रही है तो वही घोड़ा गाड़ीों के इर्दगिर्द बाइकों पर सवार कुछ लोग भी वीडियो में नजर आ रही है वाइरल वीडियो में दावा किया गया है कि सट्टे बाजों ने इस दौड पर लाखों रुपए का सट्टा लगाया था साथ ही दावा किया गया है कि ये रेज आज सुबे सिकंद्राबाद कोत्वाली शेत्र वीर खेकड़ा गाउं से चंदेरु गाउं तक हाइवे पर कराई गई थी वीडियो देखकर साफ अंदाजा लगाय जा सकता है कि घोड़ा गाडियों के इस दौड में कैसे हाइवे से गुजरने वाले लोगों की जान को खत्रे में डाल गया था हलाकि वीडियो संग्यान में आने पर पुलीस ने मामला दर्च कर लिया है और पुलीस अब आरोपियों के पर कारवाही करने का भी तावा कर रही है कर रहें कि कौन से लोग हैं जो इस तरह की बिना पर्मिशन के दौड करा रहे हैं बुलंद शेहर से जावेद खान की रिपोर्ट